गुजरात में इस साल के आखिर में विधानसभा चुनाव है और इस बार BJP, Congress और आम आदमी पार्टी में मुकाबला है। आज सरकार ने दो दिन विधानसभा सत्र बुलाया है। आज सत्र का पहला दिन था और पहले ही दिन BJP सरकार कई मुद्दों पर घिरती नजर आई। Congress ने कई मुद्दों को लेकर BJP सरकार का घेराव किया, जिसके बाद Congress के पंद्रह विधायकों को निलंबित कर दिया गया। क्या है पूरा मामला, देखते हैं ये रिपोर्ट।
गुजरात चुनाव से पहले सत्ता पर काबिज BJP ने आज दो दिन का विधानसभा सत्र बुलाया था। सत्र के पहले ही दिन BJP अपने ही जाल में फंस गई। आपको बता दें कि BJP सरकार के कार्यकाल का यह आखिरी सत्र था और सदन में Congress विधायकों ने कई मुद्दों पर BJP सरकार के खिलाफ हल्ला बोल किया, जिसे BJP ने अशोभनीय आचरण करार दिया। Congress जनता की आवाज उठा रही थी, लेकिन BJP ने इस आवाज को दबाने के लिए निर्दलीय विधायक Jignesh Mevani और विपक्षी दल Congress के चौदह विधायकों को दिन भर के लिए निलंबित कर दिया और मार्शलों की मदद से उनको सदन से बाहर निकाल दिया गया। आपको बता दें कि आज जैसे ही सदन की कार्रवाई शुरू हुई, वैसे ही विपक्ष के नेता सुखराम रठावा ने आंदोलनरत सरकारी कर्मचारियों, किसानों, आंगनबाड़ी कर्मचारियों और अभूतपूर्व सैनिकों से जुड़े मुद्दों पर आधे घंटे विशेष चर्चा की मांग की। गुजरात विधानसभा अध्यक्ष नीमाबेन आचार्य ने रठावा की मांग को मानने से इनकार कर दिया तो Jignesh Mevani और Congress के दूसरे विधायक वेल के करीब आ गए और नारे लगाने लगे। Jignesh Mevani समेत दूसरे विधायकों ने कर्मचारियों को न्याय दो और वन कर्मियों को न्याय दो और भूतपूर्व सैनिकों को न्याय दो के नारे लिखी तख्तियां दिखाने लगे। अपनी पार्टी के सहयोगियों की लगातार नारेबाजी के बीच विपक्ष के उपनेता शैलेश परमार ने पूछा कि जब लगभग सभी विभाग के इतने सारे कर्मचारी अपने अपने लंबित मामलों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं तो आखिर BJP सदन में इन मुद्दों पर चर्चा के लिए क्यों तैयार नहीं है। उन्होंने कहा कि जब विपक्षी दल के विधायक विधानसभा अध्यक्ष के निर्देश के बावजूद अपनी सीट पर नहीं गए तो गुजरात के विधायी और संसदीय कार्य मंत्री राजेंद्र त्रिवेदी ने आसन के समक्ष बैठे विधायकों के निलंबन का प्रस्ताव पेश किया। इस प्रस्ताव को ध्वनिमत से मंजूरी दी गई, जिसके बाद मेवानी और Congress के चौदह विधायकों को पूरे दिन के लिए निलंबित कर दिया गया। फिलहाल कल भी सदन के हंगामेदार होने के पूरे आसार हैं। dblive ki report.